Hi guys, welcome back to Chetna art creation classes. आज हम आपको मैक्रम से गणेश जी बनाना बता रहे हैं, जिसके लिए गाइस हमने यहाँ पे yellow कलर का मैक्रम यूज़ किया हुआ है एंड uh, यहाँ पे हमने matka बीट भी यूज़ किए हुए हैं रेड कलर के एंड blue कलर के। साथ ही गाइस uh, हमने यहाँ पे पर्पल कलर का matka बीट भी यूज़ किया हुआ है एंड यहाँ पे हमने multi colour का multi colour की बैल यूज़ की है। एक ही कलर की बैल हम यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहे हैं, multi colour ज़्यादा अच्छा लग रहा है इसलिए हमने multi colour यूज़ किया। एज यूजुअल आप अपने हिसाब से beads और बैल वगैरह ले सकते हैं। एंड गाइज यहाँ पे हमने 10 inch का ring लिया हुआ है, round ring लिया हुआ है and as usual lighter and scissor. तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। एंड गाइज हम मैक्रम के प्रोडक्ट्स को सेल भी करते हैं, तो आपको अगर इसे परचेस करना हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर लिख कर दें। सो गाइस सबसे पहले हम यहाँ पे एक छोटा सा कीचेन ring ले रहे हैं। 1 inch का हमने यहाँ पे कीचेन ring लिया है एंड यहाँ पे हमने मैक्रम का कॉर्ड लिया है, 4 मीटर का कॉर्ड हमने यहाँ पे लिया हुआ है। सबसे पहले गाइस हम 2 कॉर्ड्स को कीचेन ring में अटैच करेंगे। इसी तरह से गाइस हम सेकंड वाला कॉर्ड भी यूज़ करेंगे। अब आगे जो हम कॉर्ड्स यहाँ पे लगाने वाले हैं गाइस वो भी हमारे सारे 4-4 मीटर के ही हैं। तो देखिए गाइस यहाँ पे हमने सेकंड वाला कॉर्ड भी अटैच कर लिया है। अब हमें सिंपल not बनाना है, स्क्वायर not हमें यहाँ पे बना लेना है। गाइस हमें यहाँ पे total 5 time square knots बनाना है। अब ये जो हमने यहाँ पे काउंट किया है ना वो 1 है। जब मतलब कि गाइस दोनों तरफ से जब कोई नॉट को हम लूप के अंदर से निकाल लेते हैं तो वो वाला हमने एक माना है। तो अगर आप नहीं ऐसा कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें 10 बार नॉट्स लगानी है। तो ऐसे में आ, हमने यहाँ पे 5 नॉट्स लगा लिया है, ठीक है। इसके बाद गाइस गाइस इसके बाद अब हमें यहाँ पे kanta बीट यूज़ करना है। blue कलर का हमने यहाँ पे kanta बीट यूज़ किया हुआ है। इनके मुकुट बनाने के लिए हमने यहाँ पे कांटा kanta बीट यूज़ किया हुआ है blue कलर का। तो देखिए गाइस हम फर्स्ट वाला बीट हमने यहाँ पे अटैच किया है। अब इसके बाद गाइस हमें एक्स्ट्रा कॉर्ड्स को बढ़ाते जाना है। तो देखिए गाइस इस तरह से हमें यहाँ पे एक एक्स्ट्रा कॉर्ड लेना है। ये भी हमारा 4 मीटर का ही है। एंड सेंटर के 2 कॉर्ड्स लेकर के गाइस अब हम यहाँ पे बीट डालने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे अभी फ़िलहाल blue कलर का ही बीट ले रहे हैं।
ये भी गाइस कांटा बीट ही है। एंड फिर सिंपल स्क्वायर नॉट बना लेना है गाइस। या आप इसे पिन की हेल्प से भी अटैच कर सकते हैं कि थोड़ा इधर उधर कॉर्ड ना जाए, लेकिन हम इसे ऐसे ही अटैच कर रहे हैं क्योंकि क्या है, हमें हैबिट है कि इसे अटैच करने के लिए। अब आप फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो हो सकता है कॉर्ड आपका छोटा बड़ा हो जाए, तो आप इसे पिन की हेल्प से अटैच कर सकते हैं। अदर साइड भी गाइस हम ऐसे ही यहाँ पे blue कलर का मटका भी, मटका बीट नहीं, सॉरी गाइस, कांटा वाला बीट हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। इसके बाद गाइस अब हमें यहाँ पे सेंटर के टू कॉर्ड्स लेना है एंड रेड कलर का कांटा बीट इसमें डाल देना है, अटैच कर देना है सिंपल स्क्वायर नॉट बना करके। ठीक इसी तरह से गाइस कॉर्ड्स को अटैच करते हुए हम यहाँ पे ट्रायंगल को कंप्लीट करेंगे। जो ऊपर का गणेश जी का जो मुकुट है उसे हमें कंप्लीट करना है। तो देखिए गाइस हमने यहाँ पे मुकुट को कंप्लीट कर लिया है। टोटल हमने गाइस यहाँ पे सेवन लाइंस बनाया हुआ है, सेवन बार हमने कॉर्ड्स को अटैच किया है। अभी गाइस क्या करना है, आप दोनों तरफ से तरफ में से कोई सा भी फर्स्ट कॉर्ड ले लीजिए एंड हमें यहाँ पे पाइपिंग करना है, टाइटली पाइपिंग करना है, गैप हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। तो फर्स्ट वाला कॉर्ड लेकर के हम यहाँ पे कॉर्ड, इस कॉर्ड के ऊपर सभी कॉर्ड्स को रैप करते जाएंगे। एक कॉर्ड को गाइस हमें टू टाइम रैप करना है। तो देखिए गाइस पाइपिंग हमारा कंप्लीट हो गया है। इसके बाद अब हमें यहाँ पे गाइस बीट डालना है। तो फर्स्ट वाला जो कॉर्ड था उसे तो हम छोड़ देंगे जिससे हम पाइपिंग कर रहे थे। सेकंड वाला जो कॉर्ड है, जो सेकंड वाले जो कॉर्ड्स है उनमें हम ब्लू कलर का कांटा बीट यूज़ कर रहे हैं। देखिए guys blue first two cords में हमने ब्लू कलर का कांटा बीट यूज़ किया है। इसके बाद के जो गाइस सेकंड कॉर्ड होंगे, जो दो कॉर्ड्स हमारे पास आएंगे वो हम छोड़ देंगे। फिर आगे की जो दो, दो कॉर्ड्स है इसमें हम ब्लू कलर के कांटा बीट डाल देंगे। ऐसे ही गाइस हमें आगे भी करना है, ब्लू कलर का कांटा बीट डालना है, फिर हमें दो कॉर्ड को छोड़ देना है, फिर वापस वही प्रोसेस।
तो देखिए गाइज इस तरह से हमें beads को डाल देना है। अभी गाइज जो हमारे पास ऊपर वाला कॉर्ड था इससे हम यहाँ पे पाइपिंग करेंगे। तो वापस से हम इसे नीचे नीचे की तरफ घुमा लेते हैं कॉर्ड को, फिर यहाँ पर पाइपिंग कर लेते हैं। हमें गाइस टाइटली पाइपिंग करना है यहाँ पर भी, लेकिन ये जो कॉर्ड हमें छोड़े हुए हैं इन्हें थोड़ा संभल के पाइपिंग करना है क्योंकि फिर ये ऊपर नीचे हो जाएगी, इसलिए एकदम हमें स्ट्रेट लाइन बना लेना है पाइपिंग की। एक कॉर्ड को गाइस हम टू टाइम रैप करेंगे। तो देखिए गाइज़ यहाँ पे हमने सेकंड वाले पाइपिंग भी कंप्लीट कर लिया है गाइज़। अभी हमें यहाँ पे आ, सिंपल नॉट बनाते जाना है। तो फर्स्ट फोर कॉर्ड ले लेते हैं हम, कोई भी साइड के आप फर्स्ट फोर कॉर्ड्स ले सकते हैं। एंड यहाँ पे हमें सिंपल नॉट बना लेना है। तो फर्स्ट लाइन में हम ऐसे ही सिंपल नॉट बना करके रेडी कर लेते हैं। ओके गाइस, तो अभी जो फोर कॉर्ड्स हैं हमें यहाँ भी सिंपल नॉट बनाना है गाइस, लेकिन हम इसे लूप बनाते हुए यहाँ पे सिंपल नॉट बनाएंगे। देखिए आपको जूम करके दिखा रहे हैं हम किस तरह से आपको यहाँ पे लूप बनाते हुए सिंपल नॉट को बनाना है। गाइस आपको ये लूप इतना बड़ा रखना है कि हमारे कॉर्ड्स इसके अंदर से आ जाएं, क्योंकि गाइस हम इसके ईयर इनके ईयर जो बनाएंगे उनमें हमें ये लूप में से कॉर्ड्स को ले लेना है। तो देखिए गाइस हमने यहाँ पे टोटल फाइव लाइंस कंप्लीट किया है। अब गाइस हमें यहाँ पे फाइव लाइंस के बाद वी शेप लेकर आना है गाइस। जैसे हमने ऊपर ट्रायंगल बनाया है ना, सीधा ट्रायंगल बनाया है, अब हमें उल्टा ट्रायंगल बनाना है। तो सबसे पहले तो हम साइड के टू कॉर्ड्स हैं उनको छोड़ देते हैं, वो अभी हमें नहीं यूज़ करना है, आ, बाद में हम इन्हें यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले तो हम गाइस सिंपल नॉट बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। बीच बीच के कॉर्ड्स में हमें सिंपल नॉट बनाते जाना है, तो ये ऑटोमेटिक ही वी शेप में आ जाएगा।
तो देखिए गाइस, लास्ट में हमने टू नॉट्स के नॉट्स पर ये छोड़ दिया है। हमें आगे इसमें एक नॉट नहीं लगाना है, सिर्फ टू नॉट्स में हम इसे छोड़ देंगे। अभी गाइस हमें यहाँ पे जो ऊपर ऊपर के जो फोर कॉर्ड्स है ना, उनमें सिंपल नॉट बनाना है। जैसे लूप हमने बना करके सिंपल नॉट बनाया था, ठीक वैसे ही हमें यहाँ पे लूप बनाते हुए सिंपल नॉट को कंप्लीट करना है। दोनों साइड हम ऐसे ही लूप बनाते हुए नॉट्स को कंप्लीट करेंगे। अभी गाइस हमें क्या कर, हमें जो हमने नॉट्स छोड़ा था उसके हमें सेंटर के टू कॉर्ड्स ले लेना है। यहाँ पे सेंटर के टू कॉर्ड्स में गाइस हमें बीट डालना है। अगर आपके पास बड़ा बीट हो tilak के लिए तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे गाइस मैं kanta वाला बीट यूज़ कर रही हूँ रेड कलर का। बीट डालने के बाद गाइस हमें यहाँ पे सिंपली नॉट से अटैच कर देना है।
अभी गाइस हमें गणेश जी की आईब्रो बनाने हैं, तो आईब्रो बनाने के लिए फर्स्ट वाला कॉर्ड हम यहाँ से ले लेंगे एंड टाइटली पाइपिंग करेंगे। जिस शेप में ये आ रहा है, फर्स्ट वाले जो फोर कॉर्ड्स हैं ना, जो हम अभी कर रहे हैं, उसमें गाइस थोड़ा सा राउंड में आएगा और फिर सीधी सीधी आएगी। तो इसी शेप में हमें आईब्रो को बना लेना है। एकदम टाइटली गाइस पाइपिंग करना है हमें यहाँ पे। तो देखिए गाइस यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमें यहाँ पे सेकंड वाला पाइपिंग भी कंप्लीट करना है। गाइस सेकंड वाली पाइपिंग भी हमें कंप्लीट करना है, यही टाइटली पाइपिंग हमें करते जाना है।
गाइस सेकंड पाइपिंग कंप्लीट हो गया है। अब हमें इनकी आइज़ बनाना है। तो आइज़ के लिए हमने यहाँ पे ब्लैक कलर का matka बीट यूज़ किया हुआ है। अगर आपके पास बिग ये आइज़ के लिए हो कोई भी बीट तो आप उसे डाल सकते हैं। अभी गाइस हमें आई को कंप्लीट करना है। तो फर्स्ट वाला नॉट हमने यहाँ पे जो बनाया हुआ था वहाँ का फर्स्ट वाला कॉर्ड हमने ले लिया है। एंड फर्स्ट वाला जो कॉर्ड पे हम पाइपिंग करेंगे वो थोड़ी टाइटली पाइपिंग करेंगे। फिर गाइस इसके बाद ढीला करते हुए हमें इसे राउंड शेप में बना लेना है। देखिए गाइस हमें दोनों तरफ की आइज़ को कंप्लीट कर लिया है। गाइस अब हमें इनका ट्रंक बनाना है। तो ट्रंक बनाने के लिए इसे हम सबसे पहले तो पीछे की तरफ घुमा लेते हैं। इस तरह से हमें पीछे की तरफ घुमा लेना है। एंड गाइस हमें थोड़ा सा पाइपिंग करना है। तो आप सबसे पहले देख लीजिए, जूम करके हम आपको बताते हैं किस तरह से आपको पाइपिंग करना है। तो टाइटली पाइपिंग हमें नहीं करना है यहाँ पे। देखिए इस तरह से पाइपिंग हमें यहाँ पे कर लेना है। इसके बाद फिर आगे से सिंपल हम पाइपिंग को टाइटली करते हुए पूरे राउंड को कंप्लीट करेंगे। गाइस ट्रंक बनाना थोड़ा टफ है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो ट्रंक है वो बहुत अच्छे से बन जाएगा।
यहाँ पे गाइस हम आपको ट्रंक बनाना थोड़ा डीपली में बता रहे हैं, कहाँ से आपको कैसे कॉर्ड्स को छोड़ना है और कहाँ पे कैसे आपको कॉर्ड्स को कम करते जाना है, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिए किस तरह से हम यहाँ पे ट्रंक बता रहे हैं। ठीक इसी तरह से गाइज़ हम यहाँ पे पूरे राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। अगर गाइज़ आपको लग रहा है कि हमारे गणेश जी की आईज़ जो है वो थोड़ा अंदर की तरफ झुक रही है तो आप इसे भी ढीला कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने आधा कर लिया तो फिर आप नहीं कर पाएंगे, इसलिए पहले ही आप देख लीजिए। इसके बाद गाइज़ सेकेंड वाला हमें लाइन कंप्लीट करना है, तो थोड़ा सा कम करते हुए देखिए, कम करते हुए हमें यहाँ पे मतलब गाइस आप ऐसे देखिए कि हमने ऊपर की तरफ जो पाइपिंग किया है, फर्स्ट वाला पाइपिंग किया है, उसमें पाइपिंग में कितना नॉट आता है, टू नॉट आता है। तो जो लास्ट का जो मतलब पहला जो नॉट होगा उससे हमें यहाँ पे नॉट को बढ़ा लेना है, ठीक है। इस तरह से मैं भी यहाँ पे ट्रंक को बना लेती हूँ। मैंने ये ट्रिक बनाया हुआ है कि भाई मुझे कहाँ से कितना लेना है। तो देखिए अभी थर्ड वाला लाइन भी हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे गाइस हमें अभी कॉर्ड्स को नहीं छोड़ना है। यहाँ पे टोटल फाइव लाइंस हमें यहाँ पे कंप्लीट करनी है। इसी तरह से कॉर्ड्स को थोड़ा कम करते हुए पाइपिंग करना है। तो देखिए गाइस हमने यहाँ पे फाइव लाइंस कंप्लीट कर लिया है। अभी गाइस हमें वापस से पीछे की तरफ ले लेना ले लेना है एंड देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे थोड़ा सा बना लेना है गैप को कम करते हुए। अब हम वापस से गाइस पाइपिंग करेंगे एंड ये वाला जो पाइपिंग होगा गाइस ये थोड़ा मतलब आधा ही पाइपिंग करेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे हमें एक्स्ट्रा कॉर्ड्स को ऐड कर लेना है। ओके, तो देखिए गाइस यहाँ पे हम सेंटर तक लेकर आ गए। सेंटर आप कैसे लीजिएगा गाइस, tilak के लिए, tilak से आप देखिएगा सेंटर कौन सा हो रहा है, ठीक है। तो सेंटर इसके बाद के जो टू कॉर्ड्स है ना, इन्हें हम छोड़ देंगे, कट करके आप पीछे की तरफ स्टिक कर लीजिए। हाँ, स्टिक कर लीजिए पीछे की तरफ निकाल करके आप इसे।
एंड यहाँ पे गाइस हमें एक्स्ट्रा कॉर्ड को अटैच करना है, तो यहाँ पे हम ले रहे हैं रेड कलर का। ये हमारा कॉर्ड फोर मीटर का कॉर्ड है गाइस। यहाँ पे लूप बनाते हुए हमें कॉर्ड को यहाँ पे अटैच कर लेना है। देखिए इस तरह से हम कॉर्ड्स को अटैच कर लेंगे। एंड इसके बाद गाइस हम फर्स्ट कॉर्ड लेंगे उधर साइड का एंड फिर पाइपिंग कर लेंगे इस तरह से। फिर सेकंड वाला कॉर्ड लेंगे, ऊपर के तरफ से ऐसे पाइपिंग कर लेंगे और फिर हम उसको वापस ऊपर पहुंचा देंगे। ओके, इस तरह से हमें पाइपिंग को कंप्लीट करना है। आगे का पाइपिंग भी गाइज यहाँ पे हमें टाइटली पाइपिंग करना है, अभी हमें ढीला नहीं छोड़ना है, थोड़ी देर तक हम इसे टाइटली पाइपिंग करेंगे। गाइस ऐसे ही केयरफुली आप इसे देखते जाइए, आपको समझ में आ, आ जाएगा कि ट्रंक को आपको किस तरह से बनाना है। ये देखिए गाइस थोड़ा थोड़ा क्या है हम गैप कम करते हुए यहाँ पे पाइपिंग कर रहे हैं। तो देखिए गाइज़ यहाँ पे हमने टेन लाइंस कंप्लीट कर लिया है। जहाँ से हम गिनेंगे वहाँ पर गाइज़ हमने रेड कलर का कॉर्ड अटैच किया है, वहाँ से हम टेन लाइंस को गिन लेते हैं। ऐसे गाइज़ हमारी फिफ्टीन लाइंस हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे आ, हम कम करते हुए कॉर्ड्स को कम करते हुए हमने यहाँ पे लास्ट वाला जो कॉर्ड है उसे भी एकदम टाइटली कर लिया है, टाइटली बना लिया है, क्योंकि अब हमें यहाँ पे थोड़ा गैप नहीं छोड़ना है, अब हमें टाइटली पाइपिंग करते जाना है।
ओके गाइस, तो अब देखिए जो हमारा छोटा वाला जो कॉर्ड है ये आ, अभी हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ रही है, तो अब हम इसे स्टिक कर लेते हैं। पीछे की तरफ आप स्टिक कर लीजिए, इसे थोड़ा सा हम मेल्ट करेंगे एंड स्टिक कर लेंगे। अब बाकी आगे का पाइपिंग हम कंटिन्यू करेंगे। तो ये फर्स्ट वाला कॉर्ड था जो हमने ट्रंक बनाने के लिए छोड़ा है। ओके गाइस, तो अब हमें यहाँ पे थोड़ा सा गैप छोड़ना है। देखिए थोड़ा थोड़ा गैप हम यहाँ पे छोड़ते जाएंगे एंड थोड़ी देर तक चार से पाँच कॉर्ड गाइस हम यहाँ पे गैप में लगा गैप में लेंगे और फिर हम वापस से इसे टाइटली पाइपिंग करना स्टार्ट करेंगे। देखिए आप अच्छे से देखते जाइए तो आपको समझ में आने लगेगा। देखिए अब हम यहाँ पे टाइटली पाइपिंग करते जा रहे हैं। देखिए इस तरह से वापस हमें कंटिन्यू करना है जैसे हम ऊपर का पाइपिंग कर रहे हैं, थोड़ा टाइटली पाइपिंग।
सो गाइस, इसी तरह से हमें ट्रंक का जो शेप है वो कंप्लीट करना है। आप गैप देते जाएंगे जहाँ से हमें जैसे ट्रंक को हमें दूसरे वाले साइड से थोड़ा सा राउंड करना है, तो अभी यहाँ पर जो हम पाइपिंग कर रहे हैं वहाँ से आपको थोड़ा सा गैप छोड़ते जाना है। आप गैप छोड़ते जाएंगे तो अपना जो ट्रंक है वो ऑटोमेटिक टर्न होता जाएगा। एंड गाइस, अगर आपको लग रहा है कि ये हमारे पाइपिंग से कॉर्ड बाहर जा रहा है, ये पाइपिंग में नहीं आ रहा है अच्छे से, तो आप इसे कट करके स्टिक कर दीजिए। इसी तरह से गाइस आप कट करते जाएंगे, कॉर्ड्स को स्टिक करते जाएंगे तो हमारा जो ट्रंक है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए गाइस, ट्रंक हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमारे पास सिक्स कॉर्ड्स यहाँ पे आ, आए हुए हैं बाहर की तरफ, तो अब हम इसे कट करके स्टिक कर लेंगे। हमें ऊपर की तरफ ही इसे स्टिक करना होगा। जो कॉर्ड्स अंदर की तरफ जा रहे हैं आप उन्हें अंदर की तरफ भेज दीजिए और जो ऊपर की तरफ स्टिक हो गए हैं आप उन्हें ऊपर ही स्टिक कर लीजिए।
तो ये देखिए गाइस हमने ट्रंक को कंप्लीट कर लिया है। गाइस अब हमें यहाँ पे ईयर बनाना है। तो ईयर बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए है 1.5 मीटर का कॉर्ड लिया हुआ है। एंड जो फर्स्ट वाला जो लूप था इसमें हम फर्स्ट लूप में गाइस हम यहाँ पे टू नॉट्स को डाल देंगे, टू कॉर्ड्स को हम अटैच करना है यहाँ पे एक लूप में दो कॉर्ड। ओके, सिंपल नॉट बनाते जाना है, दो दो कॉर्ड डाल करके। सबसे पहले तो गाइस हम कॉर्ड्स को डाल लेते हैं, इसके बाद हम सिंपल नॉट बनाएंगे। यहाँ पे गाइस हम 1.5 मीटर के टोटल 14 कॉर्ड्स ले रहे हैं। यहाँ पे टोटल 14 कॉर्ड्स हमें अटैच करना है। ऐसे में गाइस 14 कॉर्ड्स में हमारे 7 नॉट्स निकल के आएंगे। तो देखिए गाइस यहाँ पे हमने फर्स्ट नॉट में फर्स्ट लाइन में नॉट बना लिया है। सेकंड लाइन में भी गाइस इसी तरह से हमें नॉट को बना लेना है। अभी जो गाइस हमने आप गणेश जी के जो फोर हेड है वहाँ पे हमने आपको जैसे नॉट्स बनाना बताया है, ठीक वैसे ही नॉट्स हमें यहाँ पे बनाना है। फाइव लाइन तक हमें ये नॉट को कंप्लीट करना है। देखिए गाइस फाइव लाइन तक हमने नॉट को कंप्लीट कर लिया है। अभी इसके बाद गाइस हमें क्या करना है, सेंटर के नॉट्स को, सेंटर का नॉट ले लेना है। थ्री थ्री नॉट को हमें अलग करके सेंटर का नॉट को अलग कर लेना है, ठीक है। एंड जो गाइस थ्री नॉट्स थी साइड की, इसमें से हम सेंटर के टू नॉट्स, सेंटर के जो कॉर्ड्स है उसमें लेकर के हम यहाँ पे सिंपल नॉट बना लेंगे। वी शेप में हमें दोनों साइड बनाना है, लेकिन सेंटर का जो नॉट है उसे हमें एज इट इज़ छोड़ देना है।
तो देखिए गाइस, इस तरह से हमें यहाँ पे शेप बना लेना है। अब फर्स्ट वाला नॉट लेना, कॉर्ड लेना है हमें यहाँ पे एंड सिंपल पाइपिंग करना है। वन टाइम वन कॉर्ड को हम टू टाइम पाइपिंग करते जाएंगे, रैप करते जाएंगे कॉर्ड के ऊपर से। एकदम गाइस हमें टाइटली पाइपिंग करना है यहाँ पे। तो देखिए गाइस, हमने यहाँ पे डबल पाइपिंग कंप्लीट कर लिया है। अभी इसके बाद गाइस जो फर्स्ट वाला कॉर्ड है उसे हम छोड़ देंगे। सेकंड वाला जो कॉर्ड है इसमें हम यहाँ पे कांटा बीट डाल रहे हैं ब्लू कलर का। तो इसके बाद फिर सेकंड वाला जो कॉर्ड है इसमें हम यहाँ पे कांटा बीट डालेंगे, ब्लू कलर का कांटा बीट हम यहाँ पे डालेंगे। गाइस यहाँ पे हमें कॉर्ड्स को नहीं छोड़ना है, सिर्फ फर्स्ट वाला जो साइड का कॉर्ड था उसे हमने छोड़ दिया। अभी सारे कॉर्ड्स में हम टू टू कॉर्ड्स लेकर के यहाँ पे हम बीट डाल देंगे। देखिए गाइस, बीट डाल दिया है हमने यहाँ पे। अभी सिंपल हमें यहाँ पे पाइपिंग करना है। यहाँ पर भी गाइस हम डबल पाइपिंग करेंगे। तो सबसे पहला जो पाइपिंग होगा हमारा थोड़ा टाइटली पाइपिंग होगा। तो देखिए सभी टाइटली टाइटली पाइपिंग करते जा रहे हैं हम यहाँ पे। तो देखिए गाइस, हमने यहाँ पे सेकंड वाला पाइपिंग भी कंप्लीट किया। इसी तरह से हमने यहाँ पे सेकंड वाला ईयर भी कंप्लीट कर लिया है। देखिए इस तरह से हमने सेकंड ईयर कंप्लीट किया है। अभी गाइस जो आ, पाइपिंग करते हुए हमारे पास दोनों तरफ के फर्स्ट वाले कॉर्ड आए थे, इसे हम ट्रंक के नीचे से लेकर के यहाँ पे हम इन्हें पाइपिंग कर देंगे। मतलब दोनों कॉर्ड्स को हमें सिंपल नॉट में अटैच करना है। ये देखिए गाइस, ये थोड़ा ना मतलब ट्रिकी होता है कि हमें ईयर इस तरह से बनाना है तो यहाँ हम अंदर की तरफ कॉट को ले सकते हैं। तो देखिए गाइस, हमारे गणेश जी के जो ईयर्स हैं वो कितने सुंदर लग रहे हैं। अभी गाइस हमें यहाँ पे bells अटैच करना है। जो कॉर्ड्स हमारे पास एक्स्ट्रा में आए हैं उन्हें हम कट नहीं करेंगे फ़िलहाल। तो अभी देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे ले लिया। अब हमें सीज़र लेना है। फर्स्ट वाला कॉर्ड हम एज इट इज़ छोड़ देंगे, फिर सेकंड वाला जो कॉर्ड है उसे हम कट करके पीछे की तरफ स्टिक कर देंगे। थर्ड वाला कॉर्ड हम छोड़ देंगे, फोर्थ वाला जो कॉर्ड है उसे हम स्टिक कर देंगे। इसी तरह से गाइस वन कॉर्ड छोड़ते हुए हमें यहाँ पे लंबे लंबे कॉर्ड्स को ले लेना है और बाकी जो छोटे छोटे कॉर्ड्स हैं इसे हम अटैच कर देंगे पीछे की तरफ।
सो गाइज़ यहाँ पे हम पर्पल कलर का matka बीट यूज़ कर रहे हैं। आप अपनी चॉइस से यहाँ पे कांटा बीट भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम multi colour का बेल यूज़ कर रहे हैं ना, तो इसके साथ हम सबसे पहले ग्रीन कलर का बेल यूज़ करेंगे। तो कुछ डिस्टेंस तक हम सबसे पहले इसे कट कर लेंगे एंड इसके बाद हम यहाँ पे लाइटर की हेल्प से अटैच कर देंगे। इसी तरह से गाइस हमें यहाँ पे कंप्लीट कर लेना है बेल को। देखिए बेल को हमने कंप्लीट कर लिया है। अभी हमें गाइस यहाँ पे ऊपर की तरफ रिंग अटैच करना है। टेन इंच की हमने राउंड रिंग लिया है। यहाँ पे हम कॉर्ड अटैच कर रहे हैं गाइस। ये हमारे वन वन मीटर के कॉर्ड हैं। तो देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे कॉर्ड्स को अटैच करते जाना है। थोड़े से कॉर्ड गाइस मैंने अटैच कर लिए थे। इसके बाद हमें यहाँ पे कॉर्ड अटैच करना है। तो देखिए पीछे की तरफ सबसे पहले तो हम यहाँ पे रिंग अटैच कर रहे हैं। तो रिंग अटैच करने के लिए यहाँ पे गाइस हम टू मीटर का कॉर्ड ले ले रहे हैं yellow कलर का। जो फर्स्ट वाला लूप है इसमें से हम कॉर्ड डालेंगे और यहाँ पे रिंग को अटैच कर लेंगे। देखिए सिंपल नॉट बनाते जाना है, कम से कम हाफ रिंग को हमें कवर करना है। बाकी के जो हाफ रिंग होगी उसमें हम आगे का मुकुट तैयार करेंगे। तो देखिए गाइस हमने सभी कॉर्ड्स को यहाँ पे डाल लिया है। गाइस यहाँ पे हमारे टोटल 42 कॉर्ड्स हैं। एंड अब हमें गाइस यहाँ पे पर्पल कलर का कॉर्ड लेना है और इस तरह से लूप, यानी कि एक लंबा कॉर्ड लेना है और एक छोटा कॉर्ड ही रहने देना है। यहाँ पे लूप बनाते हुए हम इस कॉर्ड को अटैच कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमें कॉर्ड्स को अटैच कर लेना है।
एंड जो छोटा वाला जो कॉर्ड है हमारे पास उसे हम कट करके स्टिक कर लेंगे। तो देखिए अब हमने यहाँ पे लिया हुआ है pink कलर का कॉर्ड, इस तरह लूप बना करके हम इसे यहाँ पे अटैच कर देंगे। गाइस blue कलर के कॉर्ड को भी हम ऐसे ही अटैच करेंगे। इसके बाद गाइस हम यहाँ पे लाइट blue कलर लेने वाले हैं। तो देखिए लाइट blue को भी हमने इसी तरह से कट स्टिक कर लिया है गाइस। इसके बाद अब हमें जो एक्स्ट्रा कॉर्ड है वहाँ उसको हमें पीछे की तरफ स्टिक कर लेना है। तो एकदम छोटे छोटे में आप इसे कट कर लीजिए, ज़्यादा लंबा कॉर्ड हम इसमें नहीं रखेंगे। सो गाइस इसी तरह से हमें यहाँ पे पाइपिंग कंप्लीट करना है। अभी गाइस इसके बाद हमें क्या करना है, पाइपिंग जब आपका कंप्लीट हो जाएगा तो फर्स्ट वाला yellow वाला कॉर्ड लेना है और यहाँ पे टाइटली पाइपिंग कर देना है। देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे पाइपिंग कर लेना है। गाइस हमने पाइपिंग कर लिया। फिर इसके बाद गाइस देखिए हमें इस तरह से यहाँ पे रेड कलर का matka बीट यूज़ करना है। हमने फर्स्ट वाले कॉर्ड को छोड़ दिया, फिर सेकंड वाले कॉर्ड में हमने बीट डाला, फिर थर्ड वाला जो कॉर्ड है उसे हमें छोड़ दिया, फिर फोर्थ वाले में हमने बीट डाला है और पाइपिंग को कंप्लीट किया है। इसी तरह से गाइस हमें पूरा राउंड कंप्लीट कर लेना है। ये तो बहुत इजी है गाइस, आप लोग बहुत इजीली कर लेंगे। तो देखिए गाइस हमने एक्स्ट्रा कॉर्ड को भी कट करके पीछे की तरफ ही स्टिक कर लिया। देखिए हमारे गणेश जी कितने सुंदर लग रहे हैं। तो गाइस हमारे गणेश जी का जो ये डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो गया है। I hope आपको डिज़ाइन पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपने अगर इसे बनाया है तो कैसा लग रहा है। एंड गाइस अगर आपको इसे परचेज़ करना हो तो प्लीज़ आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye and take care.